बीजेपी राश्टी कारेकारणडी की बैठक यहीं सोम बार से होने वाली है एंडी एमसी कंवेंसर रावल जहाँ पर बैठक सुरू होगी आप देख सकते हैं इसके अलावे मैं आपको दिखाऊं यहाँ पर जो तैयारियां चल रही है सारे परिशर में वेल्डिंग चल रहा है जहाँ पर बीजेपी के होडिंग और बैनर पोस्टर पटाए जाएंगे लगाए जाएंगे और ये मेरे स्थीक सामने ये जो निर्माड कार्या चल रहा है इसमें बीजेपी एक इसमें प्रदर्सनी लगाने वाली है जहाँ पे जिसका थीम होगा गरीब कल्यार प्रदानमंत्री मोधी सरकार के नेत्रित्र में जो गरीबों के लिए काम किया गया है उसके थीम पर इसमें प्रदर्सनी लगाई जाएगी और ये अंडीमसी का कंवेंसर सेंटर जो है आप देख सकते हैं कि यहाँ चारों तरफ जो ब्यवस्था हो रही है वो इस प्रदानमंत्री यहीं से आएंगे और इसी रास्ते से आएंगे और रोडशो तकरीबन एक किलोमेटर का करेंगे मैं जिस रास्ते से आपको ले चल रहा हूं दिखाने के कोशिस कर रहा हूं यहीं रास्ता है जहां से प्रदानमंत्री आएंगे और बीज़पी का रिकार्णी में शामिल होंगे रोडशो का आखरी पॉइंट यह होगा यहां तक बीज़पी के का जी ट्वेंटी का जो लोगो है काउमन है और मिक्स है आप देख सकते हैं कि जितने भी सड़के हैं एक तरफ बीज़पी का जंटा लगा है तो दूसरी तरफ वसुदैवे कुटोंकम से शामिल जी ट्वेंटी का लोगो लगाये गया है तो यह अपने आप में इस पूरे कर में गरीब कल्याड और देश की असमिता देश का जो सम्मान है देश को सम्मान मिला है उसको किस तरह से आगे लेकर गाओं गरीब किसान और आम आदमी के बीच पहुंचना है इसकी भरपूर कोशिश बीज़पी करेगी यह वह पॉइंट है यह चोरहा है जहां पे लोग का आप ही करे करता है यहां आएंगे और अभिवादन स्विकार करेंगे तो यह बीज़पी का की तयारी है और यह एंडीमसी कर्वेंशन सेंटर है हम उस जगह पे भी लेचलेंगे आपको जहां से प्रधान मंत्री का रोड़ शो का आगाज होना है शोमार को प्रधान मंतिर आप देख सकते हैं कि सरदार पठेल चौक पे जी ट्वेंटी का लोगो यहां भी लगाया गया है और वसुधयो कुटुमबकम का लोगो यहां भी लगाया गया है यहां से शुरू होकर उनकी उनका जो रोड़ शो है सीधे यहां से संसद मार्ग होते हुए एंडीमसी और डोंति का पूरा इंटजाम अभी से सुरू हो चुका है और दो रोतरफ कारेकरता यहां भैरिकर्टि还 कर दिया गया है कि कारेकरता कोई सदो हे आते अधे और डीक सकते हैं इस इंक रोडंगा जो पेड़ हैं उनको भी एक तरह से जो टहनिया उनके निकली हुई थी उनको भी चौपिन किया गया है और यहां से प्रधान मंतरी का काफिला गुजरेगा ताकि उनके सुरच्छा में किसी तरह की दिक्कत न हो तो आज से ही सिक्रूटी फोर्सेज और तमाम जो अधिकारी हैं इस काम में लग गए हैं कि प्रध स्राजियों के विधान सभा चुनाओ होना है उसके लिए कैसे टेंपो बने एक टेंपरामेंट बने कैसे उसमें बीजेपी को ज्यादा से ज्यादा बढ़त मिले उसके मद्दे नजर यह बहुत ही खास और बहुत ही इंपोर्टेंट रोड्सो रहेगा दिल्ली में इस तरह से चुनावी सफर की सुरुवात होती है जो 2023 में सुरू होगा फरवरी में और उसका खात्मा लोकसभा चुनाओ 2024 तक होगा कैमे मनमस्तान के साथ आमोधराय टीवी नाइन